का जिक्र करते हैं। Torrent Pharma आज फोकस में रहेगा क्योंकि अब स्किन केयर सेगमेंट में भी अपनी पकड़ जमाने की कोशिश में Torrent Pharma लगी हुई है। कंपनी ने Curatio Healthcare को 200 करोड़ रुपए में खरीदा है। एक डील हुई है, डील से जुड़ी सारी डिटेल्स, डील के मायने क्या है और इससे Torrent Pharma के कारोबार पर कैसा असर पड़ेगा, ये जानते हैं शरद दुबे से। शरद, गुड मॉर्निंग, बताएं ये पूरी डील की डिटेल्स क्या है।
गुड मॉर्निंग मानसी। तो सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट डील माना जाएगा और वन ऑफ द बड़ा डील्स माना जाएगा आपके कह सकते हैं डोमेस्टिक फॉर्मुलेशन स्पेस में। यहाँ पे Torrent Pharma ने Curatio Healthcare को जो है एक्वायर किया है 2000 करोड़ रुपए के में, और देखा जाए तो एंटरप्राइज वैल्यू इसका 1900 करोड़ ऑलमोस्ट आ रहा है और 115 करोड़ का कैश डीलिंग है। अब Curatio Healthcare जो है आपका स्किन केयर जो डरमैट होती है उस पर ओवरऑल उसकी मेजॉरिटी ऑफ द रेवेन्यूज़ आती हैं और ये ट्रांजैक्शन का जो क्लोजर है अगले एक महीने में हो सकता है। अगर डील के बारे में बताएं तो थोड़ी सी महंगे साइड में हुई है डील, सिक्स पॉइंट एट टाइम्स जो है उन, उनकी E V to sales ratio है और लगभग 22.4 टाइम्स आपके E V to sales ratio है। लेकिन जो जो बात करते हैं कि Torrent Pharma को अब क्या मिलेगा, पहले तो ऑफकोर्स सिर्फ दो परसेंट रेवेन्यू आता था तब आपका कॉस्मेटोलॉजी या डर्मैट सेगमेंट से कहें तो, अब जो है Torrent Pharma दुनिया मतलब भारत का सेकंड लार्जेस्ट प्लेयर हो जाएगा कॉस्मेटिक डर्मेटोलॉजी में, और सिर्फ डर्मेटोलॉजी सेगमेंट में अब वो टॉप टेन में आ चुका है। तो ऑफकोर्स जो है स्टॉक पे जो है आप देख सकते हैं रिएक्शंस आज देखने मिल सकता है। और वो कल शाम को टेक अवेज हुई थी आ, कॉल की, तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट बात हम कहेंगे कि Torrent Pharma जो है ऑलरेडी 120 करोड़ जो है डर्मैट सेगमेंट से रेवेन्यू कमा रहे हैं और क्यूरेशियो जो है लगभग 222 करोड़ कमा रहा है। तो एक कंबाइंड इस सेगमेंट से रेवेन्यू 350 करोड़ के ऊपर आ सकती है वित्त साल 2023 में। इसके अलावा जो है वो कोई एक्सपेक्ट नहीं करे कि कोई रेगुलेटरी एजेंसीज में कोई इश्यूज आए प्राइस हाइक्स को लेके, क्योंकि जो डर्मैट की जो सेगमेंट्स होते हैं यहाँ पे प्राइसेस थोड़े बड़े भी होते हैं और मार्जिन भी अच्छे लेवल्स देखने मिलते हैं। मैनेजमेंट ने गाइड किया कि 24% साल दर साल ग्रोथ देखने मिलेगा क्यूरेशियो के पोर्टफोलियो से। 15 से 20% क्यूरेशियो जो है आपको काउंटर में मिलता है जहाँ पे आप दुकान में जाते हैं, लेकिन जो लार्जली सेल्स है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड रहता है। एबिडा मार्जिन क्यूरेशियो का लगभग 29% का है और एक्सपेंशन प्लान्स में भी Torrent Pharma का है कि नॉर्थ और ईस्टर्न इंडियन रीजन्स में जो एक्सपेंशन देखने मिलेगा।
ओके, तो चलिए एक बड़ी डील मानी जाएगी Torrent Pharma में। कल हमने एक डेढ़ परसेंट की तेजी देखी और इस खबर के बाद न्यूज फ्लो है तो उसका इम्पैक्ट भी आना तय है। Torrent Pharma पर नजर रहेगी, लेकिन इसके अलावा भी शरद कई सारी खबरें हैं जिस पर फोकस करना होगा। न्यूज फ्लोज कहां पर है, खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं, ये हमें बताएं।
जी बिल्कुल, सबसे पहले फोकस में रहेगा BPCL। यहाँ पे जो है LIC ने जो है स्टेक जो है बढ़ा दी है 2% से 7% से बढ़ के लगभग 9% हो गया है। टीडी पावर सिस्टम्स भी फोकस में रहेगा, बोर्ड की अप्रूवल आ गई है शेयर स्प्लिट को लेके, अब एक शेयर रहेगा तो उसके अब 5 भाग हो जाएंगे। एच जी इंफ्रा भी रहेगा फोकस में। यहाँ पे कंपनी को जो है कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिल गई है हरियाणा के प्रोजेक्ट के लिए और ये प्रोजेक्ट कॉस्ट लगभग 606 करोड़ का है। अगर इसको कंपेयर करें मार्केट कैप के साथ तो लगभग 17 परसेंट का आ रहा है project cost to market cap ratio. M&M और Mahindra CIE ऑटोमोटिव्स कल बहुत फोकस में थे, इंपॉर्टेंट डील्स हुए थे। तो यहाँ पे प्रमोटर कंपनी जो है M&M, जिनका स्टेक लगभग 11.4 परसेंट स्टेक, तो कल उन्होंने लगभग 2.2 परसेंट स्टेक जो है, जिसका वैल्यूएशन लगभग 235 करोड़ रुपीस का होता है, उन्होंने बेचा। और वो बेचा तो दूसरे फॉरेन पेरेंट कंपनी को बेच दिया, जिनका नाम जो है स्पेन की कंपनी है पी ऑटोमेटल करके, जहाँ पे उनका जो स्टेक है 63.4 परसेंट से बढ़ के 65.6 परसेंट हो गया। रामकृष्णा फॉर्जिंग्स में भी जो है बोफा सिक्योरिटीज़ ने 1.3 परसेंट स्टेक की एक्विजिशन की, जो रफली 21 लाख शेयर्स ट्रांसलेट करता है 38 करोड़ रुपीस के लिए। Motherson Sumi Wiring इंडिया, यहाँ पे बोर्ड की मीटिंग है 30 सितंबर को, जहाँ पे बोनस शेयर्स इशू की जो है बातचीत होगी। गुजरात अल्कलीज और केमिकल्स में भी फोकस रखेंगे। यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग होती है उनकी एक प्रोडक्ट हाइड्रोजन हाइड्रेट, अब वो स्टार्ट हो गई है दहेज कॉम्प्लेक्स में, तो एक टाइप से कमर्शियल प्रोडक्शन जो है स्टार्ट हुआ इस प्रोडक्ट का। इसके अलावा Birla Corp रहेगा फोकस में, उनकी एजीएम कल हुई थी और उन्होंने कहा है कि प्रोडक्शन कैपेसिटी जो है लगभग तीन करोड़ टन तक जो है टारगेट करेंगे 2030 में, जहां पे जो इन्वेस्टमेंट होगा वो लगभग वन बिलियन डॉलर्स होगा अगले आठ साल में। हेल्थ केयर ग्लोबल भी जो है एक इंपॉर्टेंट अपडेट आई है उनके इन्वेस्टर प्रेजेंटेशंस में, जहां पे वो आरओसी जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड होता है उनको टारगेट कर रहे हैं अट्ठारह से लेके बीस परसेंट तक, और अभी जो आंकड़ा है वो ग्यारह परसेंट है, तो एक सिग्निफिकेंट जंप एक्सपेक्टेड कर रहे हैं। इसके अलावा ऑनगोइंग ग्रीनफील्ड एक्सपेंशन भी चल रही है, जहां पे 125 बेड्स ऐड होने वाले हैं अहमदाबाद और बैंगलोर में। और कंपनी एक्विजिशन पे भी फोकस कर रही है और देख रही है कि स्टैंड अलोन कैंसर हॉस्पिटल्स होंगे तो उस पर भी जो फोकस रखेंगे। और क्लिनिकल ट्रायल्स और डायग्नोस्टिक सेगमेंट में जो है एक्सपेंशन का भी प्लान चल रहा है और हाई पोटेंशियल एरियाज पे वो फोकस करेंगे। और आखिर में मैं बात करूंगा वेस्ट लाइफ डेवलपमेंट का। यहाँ पे भी एक मैनेजमेंट मीट हुई थी प्रभुदास लीलाधर के साथ, और यहाँ पे कंपनी का एस्पिरेशन है कि मिड से लेके हाई टीन्स तक, पंद्रह से लेके उन्नीस परसेंट तक का जो एबिडा मार्जिन है उसको वो टारगेट करेंगे। डिमांड मोमेंटम अभी भी स्ट्रांग है दूसरे तिमाही में, और कमोडिटी इन्फ्लेशन जो महंगाई है वो थोड़ी सी सॉफ्टन हुई है, उसके कारण रॉ मटेरियल बास्केट में भी जो है एक इंपॉर्टेंट इम्पैक्ट देखने मिला है। अब अब रेवेन्यूज़ की बात करें तो दो सेगमेंट्स हुए, डाइन इन और कन्वीनियंस, दोनों जो है अब प्री कोविड लेवल पे आ गए हैं। और रॉयल्टी रेट्स जो होती है, जो रॉयल्टी है उनको मिलती है, जो आपके इंटरनेशनल कंपनी जो मैकडोनल्ड्स है उनको जो कैप किया गया पाँच परसेंट तक एफ वाई ट्वेंटी सिक्स तक, और अभी नेगोशिएशन चल रही है दो हज़ार सत्ताईस के लिए भी। और इसके अलावा जो है पैंतीस से लेके चालीस नए स्टोर्स जो हैं खोलेंगे वित्त साल दो हज़ार तेईस में, और अगर अगले चार साल की बात करें तो टारगेट रहेगा दो सौ स्टोर्स का।
एब्सोल्युटली शरद, शुक्रिया ये सारी की सारी खबरों के लिए। तो ढेर सारी खबरें हैं जिस पर फोकस करना है और साथ ही Torrent Pharma भी आज रेडार पर रहेगा। आ, इन तमाम खबरों पर क्या इम्पैक्ट आएगा इस पर भी फोकस रहेगा। हमारे टेक्निकल एक्सपर्ट से दिन भर इन खबरों पर भी चर्चा रहेगी। लेकिन।